नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद, राम राम सबको। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बज चुके हैं सुबह के साढ़े छह और आज है 4 february और बिल्कुल आज स्पेशल इसलिए है क्योंकि हम जो है जनवरी मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs को क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं क्वेश्चंस के फॉर्म में। तो I hope सब लोग इतने समय से जो हमारे साथ जुड़े रहे हैं, एक भी आंसर किसी का भी क्या नहीं होना चाहिए भाई, गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो बहुत समय से और जो है बहुत समय से ये कयास लगाए जा रहे थे कि आईबीपीएस का कैलेंडर आएगा कि नहीं आएगा। तो आईबीपीएस ने अपनी कल टेंटेटिव डेट्स, मतलब जो संभावित डेट्स हैं वो भी लॉन्च कर दी। और टेंटेटिव डेट्स जो रहती हैं, अगर पैंडेमिक जैसी सिचुएशन नहीं रही तो सब कुछ क्या रहेगा, टाइम से चलता रहेगा। और अगर आप देखोगे कैलेंडर को ध्यान से तो इस बार जो है आईबीपीएस के कैलेंडर में बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं कि पहले पीओ का पेपर होता था आईबीपीएस, फिर क्लर्क का एग्जामिनेशन होता था, लेकिन इस बार क्या है, क्लर्क का एग्जामिनेशन पहले है और फिर पीओ का एग्जामिनेशन है। इसके अलावा सारे के सारे एग्जामिनेशन जो है उन्होंने कवर अप करने की कोशिश की है, निपटाने की कोशिश की है नवंबर तक। सिर्फ स्पेशलिस्ट ऑफिसर बचेगा और स्पेशलिस्ट ऑफिसर की अगर हम बात करें तो स्पेशलिस्ट ऑफिसर में सीईटी का कंसेप्ट तो रहेगा ही नहीं, ठीक है ना। तो उन्होंने सारे एग्जामिनेशन जो है नवंबर तक खत्म करने की कोशिश की है। तो ये कयास लगाए जा रहे हैं कि सीईटी इस वर्ष तो नहीं आ पाएगा, ठीक है ना। फिर भी जो है देखने वाली बात रहेगी क्योंकि आईबीपीएस ने नीचे डिस्क्लेमर तो मेंशन कर दिया है। और अब जितने भी लोगों की ग्रेजुएशन कंप्लीट है या जो लोग लास्ट ईयर अपीयरिंग हो, बिल्कुल अपनी सीट बेल्ट बांध लेनी है और क्या करना है, फ्लाई करना है, ठीक है ना। अब जो है क्या करना है, फ्लाई करना है, अब जो है नॉर्मल चलना नहीं है। तो बढ़िया से बेहतरीन तरीके से जो है जोश से जुट जाइए और तैयारी करिए, अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है, ये ध्यान रखना। जल्दी से एक बात बता दो कि वॉइस ऑडिबल है कि नहीं, वीडियो क्लियर है कि नहीं, everything is okay, all set, okay yes. आज जो है, आज है 4 february और वर्ल्ड कैंसर डे जो है आज मनाया जाएगा। तो वर्ल्ड कैंसर अवेयरनेस डे जो है आज मनाया जाएगा। आज हम जनवरी मंथ के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज करेंगे, ठीक है। एक पार्ट में तो पूरा नहीं हो पाएगा जनवरी मंथ, दो तीन पार्ट करेंगे जिससे कवर अप हो जाए। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो आज की न्यूज वाला पार्ट जो है उसे भी क्या करेंगे, कल कवर करेंगे, ठीक है। तो जल्दी से सब लोग बता दो कि रेडी हो कि नहीं। तो हम जो है फटाफट बढ़ रहे हैं अपने एमसीक्यूज के साथ। तो जल्दी से सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो रेडी हो कि नहीं। तो देख लेते हैं हमारे साथ कौन कौन जुड़ चुका है। तो चंद्रकांत सर इस अभिषेक सर जुड़ चुके हैं, okay good morning Pradeep sir जुड़ चुके हैं, Kiran ma'am is here, okay. जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं फटाफट सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है आप जहां जहां पर भी कनेक्टेड हैं।
एक भी आंसर किसी का गलत नहीं होना चाहिए, थोड़े ट्रिकी क्वेश्चंस भी हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, अगर मल्टीपल सिलेक्टिव क्वेश्चंस हैं, ठीक है, कितने सही है कितने गलत है, तो ऐसे क्वेश्चन आने के भी पूरे चांसेस हैं। और भाई आज आईबीपीएस पीओ का एग्जामिनेशन भी है, तो जितने भी कैंडिडेट सुन रहे हैं मुझे या फिर हमारे साथ जुड़े हुए हैं जिनका आज आईबीपीएस मेंस का एग्जामिनेशन है, तो बिल्कुल बेस्ट विशेष है आपको सबको पूरे महिंद्रा परिवार की तरफ से। बढ़िया से पेपर देना है, टेंशन फ्री होकर रिलैक्स होकर क्या देना है, पेपर देना है। चलो तो बढ़ते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर और वो क्वेश्चन है ये, Consider the following statements with respect to Akash missile. Akash missile से रिलेटेड आपके पास दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है। आकाश मिसाइल से रिलेटेड आपके पास दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है। चलो पहला statement, it is a surface to air anti aircraft missile. दूसरा statement, it is having an operational envelope to maximum altitude of thousand metre. पहला जो स्टेटमेंट है वो ये है कि ये सतह से हवा में मार करने वाली विमान रोधी मिसाइल है और दूसरा स्टेटमेंट, इसका परिचालन लिफाफा अधिकतम 1000 मीटर की ऊंचाई पर है, मतलब इसकी जो रेंज है वो 1000 मीटर है। तो आपको बताना है कि आकाश मिसाइल में इनमें से कौन-कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है। तो आपको दो स्टेटमेंट दिखाई दे रहे हैं, नीचे आपके पास ऑप्शन है, सिर्फ पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा कथन सही है, दोनों कथन सही है कि दोनों कथन गलत है। चलो अभिषेक सर कह रहे हैं सिर्फ फर्स्ट वाला सही है। गुड मॉर्निंग। चलो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, अल्ताफ कह रहे हैं कि फर्स्ट सही है, ओनली वन सही है, सजल कह रहे हैं, आस्था द राइडर भी कह रही है सिर्फ फर्स्ट ही सही है, Hanuman sir very good morning भी बहुत दिन बाद जुड़े हो। चलो तो बिल्कुल सब लोग सही आंसर कर रहे हैं, तो बिल्कुल अपनी पीठ थपथपा लो भाई, कौन सा स्टेटमेंट सही है, सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है। बिल्कुल ये जो है ये हवा में मार करने वाली, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, सरफेस टू एयर मिसाइल है। लेकिन अगर हम इसके एल्टीट्यूड की बात करें या इसकी रेंज की बात करें तो वो सिर्फ और सिर्फ बहुत बढ़िया कितनी थी, सिर्फ और सिर्फ 25 किलोमीटर थी, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ कितनी थी, 25 किलोमीटर थी। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट बात करें अगर तो आपका अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। Next question, the new Vistadome tourist coach of Indian Railways has been manufactured by which factory? भारतीय रेलवे के नए विस्टाडोम पर्यटक कोच का निर्माण किस कारखाने द्वारा किया गया है? तो आपने देखा कि नए जो है बिल्कुल लैविश तरीके के, लग्जूरियस तरीके के विस्टाडोम टूरिस्ट कोचेस बनाए गए इंडियन रेलवेज के द्वारा। तो पैंडेमिक के समय जो है इंडियन रेलवेज को बड़ा टाइम मिल गया, नहीं तो कभी भी ऐसा नहीं होता था कि रेलवे स्टॉप हो जाती थी, ठीक है ना। तो बड़ा टाइम मिला है और जो है विस्टाडोम टूरिस्ट कोचेस जो है वो बनाए गए हैं। तो लग्जूरियस टाइप के कोचेस बनाए गए हैं जो टूरिस्ट प्लेसेस में क्या करेंगे, रन करेंगे, वहां की ट्रेन्स में रहेंगे। तो ये विस्टाडोम जो टूरिस्ट कोचेस थे इंडियन रेलवेज के, ये किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए थे? तो बिल्कुल सही आंसर आ गया घनश्याम सर का, भाई बहुत बढ़िया, सब लोग सही आंसर कर रहे हो। कौन सा था? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई थी।
कौन सी थी? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई थी। बहुत बढ़िया। Next question, Who has become the first recipient of Mullagh Medal after being named player of the match in day test? किसे जो है player of the match day test चुने जाने के बाद मुलग पदक के लिए पहले प्राप्तकर्ता चुना गया? तो आपको बताना है कि मुलग मेडल जो है वो सबसे पहली बार जो है किसे दिया गया है, फर्स्ट रेसिपिएंट जो है इस मुलग मेडल के वो कौन रहे? आपके पास ऑप्शन है चेतेश्वर पुजारा, अजिंक्य रहाणे, मयंक अग्रवाल या फिर रोहित शर्मा। जल्दी से बता दो आंसर भाई। मुलग मेडल जो है पहली बार किसे दिया गया? मुलग मेडल से कौन नवाजे गए हैं पहली बार? जल्दी से आंसर बता दो भाई। मुलग मेडल जो है सबसे पहली बार किसे दिया गया है? मुलग मेडल जो है Boxing Day test match held annually Melbourne cricket ground में जो होता है उसके लिए क्या दिया जाता है? अवार्ड दिया जाता है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं तो बिल्कुल ये अवार्ड किसे दिया गया है? सही आंसर आ रहा है अजिंक्य रहाणे को ये अवार्ड दिया गया है। किसे दिया गया? अजिंक्य रहाणे को ये अवार्ड दिया गया है। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, ठीक है। मुलग मेडल जो है ट्रिब्यूट करता है, किसको ट्रिब्यूट करता है भाई? मुलग मेडल जो है ट्रिब्यूट किसको करता है? मुलग मेडल जो है वो ट्रिब्यूट किसे करता है? तो किसे ट्रिब्यूट करता है ये? ऑस्ट्रेलिया के फर्स्ट स्पोर्टिंग टीम का जो इंटरनेशनली हुआ था उसे ये क्या करता है? ट्रिब्यूट करता है। मुलग जो थे वो लीडर थे यूनाइटेड किंगडम के 1868 में, ठीक है ना। तो उन्हें क्या करता है ये लिंक्ड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है question. Shoolpaneshwar Wildlife Sanctuary, which was in news recently, is located in which of the following state? Shoolpaneshwar वन्यजीव अभ्यारण्य जो हाल ही में खबरों में था, निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो आपको बताना है कि शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो हाल ही में न्यूज में रहा, ये भारत के किस राज्य में स्थित है? ये भारत के किस राज्य में स्थित है? भाई बहुत बढ़िया Pratiksha sir, good morning. Shoolpaneshwar wildlife sanctuary Bharat के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है गुजरात, ओडिशा, कर्नाटका या फिर असम। शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? कर्नाटका कह रहे हैं सजल सर, चंदन सर जो है बी कह रहे हैं, ओडिशा कह रहे हैं। और कोई कुछ कहना चाहता है? आप देखो अब तो नहीं हो रही है, नाउ एवरीथिंग इज ओके, अब सब कुछ सही है ना? शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बिल्कुल वो कहाँ पे स्थित है भाई? गुजरात में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। खूब खबरों में रही शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। कहाँ पर लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। Good morning Rupali ma'am. Next question, आपके सामने जो है दो स्टेटमेंट हैं with respect to anaemia, anaemia से रिलेटेड, ठीक है। तो आपको पता है कि अनीमिया जो बीमारी होती है एनीमिक हो जाते हैं। दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है, क्योंकि हाल ही में अनीमिया से रिलेटेड एक रिपोर्ट आई है। पहला statement, it is a condition of having a higher than normal number of red blood cells. Deficiency of vitamin B twelve is a common cause of anaemia.
यह लाल रक्त कोशिकाओं की सामान्य संख्या से अधिक होने की स्थिति है। और दूसरा स्टेटमेंट, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी अनीमिया का एक सामान्य कारण है। आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन सा कथन जो है वो सही है अनीमिया से रिलेटेड। आराम से पढ़ लेना दोनों स्टेटमेंट। हाल ही में अनीमिया से रिलेटेड एक जो है रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। आपको बताना है कि अनीमिया से रिलेटेड इन दोनों में से कौन सा कथन जो है वो सही है। पहला कथन ये है कि ये लाल रक्त कोशिकाओं की सामान्य संख्या से अधिक होने की स्थिति है अनीमिया। दूसरा स्टेटमेंट है कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी अनीमिया का एक सामान्य कारण है। जल्दी से बता दो भाई, सब लोग कह रहे हैं कि कौन से सरिता मैम गुड मॉर्निंग, सिर्फ और सिर्फ बी वाला स्टेटमेंट जो है वो सही है, सिर्फ और सिर्फ बी वाला स्टेटमेंट सही है। लेकिन अभिषेक सर कह रहे हैं कि नाइदर ए नॉर बी, मतलब दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो क्या है, गलत है। गुड मॉर्निंग पलक मैम, अगर हम देखें तो कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो सिर्फ और सिर्फ बी वाला स्टेटमेंट जो है सही है। बहुत बढ़िया, सिर्फ और सिर्फ बी वाला स्टेटमेंट सही है, मतलब सेकेंड वाला स्टेटमेंट जो है वो क्या है, सही है। अगर मैं बात करूं तो पहले स्टेटमेंट में कहा गया है कि higher than normal number of red blood cells होते हैं, जबकि क्या होते हैं, lower number of red blood cells होते हैं, हायर नहीं होते। हाल ही में जो रिपोर्ट आई है अनीमिया की, उसमें क्या कहा गया है, सुनना ध्यान से। उसमें यह कहा गया है कि 22 राज्यों और यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो उसमें से 15 पर जब इस डेटा को निकाला गया है तो आधे से ज्यादा बच्चे जो हैं वो एनीमिक पाए गए हैं और 50% महिलाएं जो है वो एनीमिक हैं, ठीक है। और 14 स्टेट्स ऑफ यूनियन टेरिटरीज में जब इस डेटा को निकाला गया तो ये डेटा जो है बहुत बड़ा देखने को मिला है। तो अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा एनीमिक चिल्ड्रन और विमेन जो है, जिनके जो एनीमिक हैं, तो वहां पे पाए गए हैं। लोअर कहाँ पर है, लक्षद्वीप में है, केरला में है अगर मैं बात करूं। लेकिन सबसे ज्यादा एनीमिक जो पाए गए हैं लोग वो कहां पर पाए गए हैं, लद्दाख, गुजरात, जम्मू एंड कश्मीर और वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो केरला, लक्षद्वीप, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम और नागा नागालैंड में एनीमिक चिल्ड्रन और विमेन की संख्या कम है। वहीं लद्दाख, गुजरात, जम्मू एंड कश्मीर और वेस्ट बंगाल में बहुत ज्यादा एनीमिक बच्चे और महिलाएं पाए गए हैं। तो 50% जो है पॉपुलेशन चिल्ड्रन की वो क्या है, एनीमिक है, और वैसे ही विमेन की पॉपुलेशन भी 50% क्या है, एनीमिक है। भाई नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सुभाष चंद्र बोस जी के लिए करेक्ट है, ठीक है ना। सुभाष चंद्र बोस जी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट आपको दिखाई दे रहे हैं, आपको बताना है कि इन दोनों में से ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है, अर्चना मैम दिख रहा है, इन दोनों में से आपका कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। पहला statement, the newspaper Swaraj was started by Subhash Chandra Bose. दूसरा statement, he was elected only twice as the president of the Indian National Congress. Newspaper Swaraj की शुरुआत सुभाष चंद्र बोस जी ने की थी। दूसरा स्टेटमेंट, उन्हें केवल दो बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन-कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है।
उदय सर कह रहे हैं सिर्फ और सिर्फ सेकंड वाला स्टेटमेंट सही है। प्राची मैम कह रही है डी वाला, मतलब दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो क्या है, गलत है। चलो आकांक्षा मैम कह रही है सिर्फ और सिर्फ सेकंड वाला स्टेटमेंट है। श्याम सर सेकंड कह रहे हैं, दर्शन सर कह रहे हैं कि दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है। इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है, तो देख लेते हैं भाई कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इन दोनों में से जो है दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, सही है, एकदम करेक्ट। दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। न्यूज़पेपर स्वराज जो है वो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा क्या किया गया था, निकाला गया था, और इसके बाद उन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस का दो बार प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया था, इलेक्ट किया गया था, ठीक है ना। बैंक की एलिजिबिलिटी सुषमा मैम, पहली बात तो ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, बस ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए और कोई एलिजिबिलिटी नहीं होती परसेंटेज क्राइटेरिया पर, ठीक है ना। एसबीआई क्लर्क का नोटिफिकेशन आएगा तो एसबीआई क्लर्क में लास्ट ईयर अपीयरिंग भी मांगेंगे, इसलिए जो है बढ़िया से तैयारी करते रहो। अगर मैं बात करूं तो सुभाष चंद्र बोस जी जो है उन्होंने अनफोल्ड किया था ट्राई कलर को पोर्ट ब्लेयर में 30 दिसंबर 1943 में। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है one of the celebrated freedom fighters of India के तौर पर जाने जाते हैं। 23 जनवरी की बात करें तो 24 जनवरी को इनकी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई। 1942 में इन्हें जो है टाइटल मिला था किसका, नेताजी का, ठीक है ना। जर्मनी में इन्हें यह टाइटल दिया गया था इंडियन सोल्जर्स के द्वारा, आजाद हिंद फौज के इंडियन सोल्जर्स के द्वारा जर्मनी में 1942 में इन्हें नेताजी का क्या दिया गया था, टाइटल दिया गया था। और इनका फेमस स्लोगन आपको पता ही है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, और इसके अलावा जय हिंद भी इन्हीं का फेमस स्लोगन है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the theme of the world wetlands day 2021? विश्व वेटलैंड्स डे 2021 का विषय क्या रहा? तो आपको पता है कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे जो है कब सेलिब्रेट किया गया, 2 फरवरी को मनाया गया। आपको बताना है कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे की थीम क्या रही है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस जो मनाया गया 2 फरवरी को, उसकी थीम क्या रही? तो बिल्कुल सही सही बताना है। अब ये क्वेश्चन तो हमने किए हुए हैं, जो क्वेश्चन हमने किए हुए हैं वो गलत नहीं होने चाहिए, बिल्कुल यस। हाँ बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन जो है रूपाली मैम आपको रेलवे में भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो वहां पे जीके बेस्ड क्वेश्चन थोड़े ज्यादा आते हैं और करंट से तो क्वेश्चन आते हैं। बिल्कुल क्या दी गई थी थीम, वेटलैंड्स एंड वाटर। क्या दी गई थी थीम, वेटलैंड्स एंड वाटर। देखो मैंने क्वेश्चन जनवरी वाले मंथ में भी इसलिए रखा है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे रिवाइज करना पड़ेगा, नहीं तो अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस है। तो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2 फरवरी को मनाया जाता है रामसर कन्वेंशन के उपलक्ष्य में, जो 2 फरवरी 1975 में डिक्लेयर किया गया था, 71 में डिक्लेयर किया गया था। Next question, international basketball federation FIBA का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल महासंघ फीबा का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर बताना है आपको। इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर बताना है आपको। जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो कि अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल फेडरेशन का मुख्यालय जो है वो कहां पर स्थित है। ठीक है, ऑप्शन है लंदन, वियना, माइस या फिर पेरिस। इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर जो है कहां पर स्थित है? बहुत बार एक क्वेश्चन कर चुके हैं, कहां पर लोकेटेड है? <clears throat> और एक और क्वेश्चन बताओगे कि बास्केटबॉल में जो है वो नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने रहते हैं, नंबर ऑफ प्लेयर्स जो है बास्केटबॉल में कितने रहते हैं ये भी बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर, ठीक है। बास्केटबॉल में कितने नंबर ऑफ प्लेयर्स रहते हैं ये भी लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। तो बिल्कुल सही आंसर क्या है, माई स्विट्जरलैंड में है। इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, माई स्विट्जरलैंड में है, ठीक है ना। सुमित सर, जेई में जूनियर इंजीनियर के एग्जामिनेशन में आपको करंट पार्ट और जीके में से ज्यादा क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा आपका जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट होगा उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। बास्केटबॉल में टोटल जो है कितने खिलाड़ी होते हैं ये लिखकर बता दो फटाक से कमेंट बॉक्स में। कितने प्लेयर्स होते हैं, Arohi ma'am, Sangeeta ma'am, Deepak sir, Manmeet sir, Alka ma'am. Basketball में total players Dhara ma'am, Shivam sir लिखकर बताओगे। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं प्रवीण सर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। Who is the author of the book Yes Man the untold story of Rana Kapoor? तो येस बैंक के जो एक समय अध्यक्ष रहे राणा कपूर जी, उनके ऊपर बुक लिखी गई है Yes Bank the untold story. ये बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? तो बिल्कुल ये बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है, पवन सी लाल के द्वारा ये बुक लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है? पवन सी लाल के द्वारा ये बुक लिखी गई है, ठीक है ना। अनुज सर के जल्दी से बता दो भाई, प्लेयर्स नहीं बताए अभी तक, प्लेयर्स बता दो। यस अर्पिता मैम कुछ पूछना चाहते हो तो बिल्कुल जो है पूछ लो। सुमित सर कह रहे हैं सात प्लेयर्स होते हैं, प्रदीप सर कह रहे हैं छह प्लेयर्स होते हैं, राहुल सर कह रहे हैं पांच प्लेयर्स होते हैं, अनुज कह रहे हैं पांच प्लेयर्स होते हैं। भाई कितने प्लेयर्स होते हैं? राहुल सर क्या पूछ रहे हो जल्दी से बताओ, कितने प्लेयर्स होते हैं बास्केटबॉल में? भाई बिल्कुल तुम लोग तो जान ही ले लोगे, पांच छह सात सारे आंसर करने लग गए हो, ठीक है ना। नंबर ऑफ प्लेयर्स जो अर्पिता मैम लो, अर्पिता मैम ने कह दिया कि नंबर ऑफ प्लेयर्स नौ होते हैं बास्केटबॉल में। नंबर ऑफ प्लेयर्स जो है अर्पिता मैम कह रही है कि नौ होते हैं, ठीक है। और भी कोई कुछ कहना चाहता है कि कितने प्लेयर्स होते हैं बास्केटबॉल के खेल में? ठीक है, पांच प्लेयर्स होते हैं ईच टीम से, पांच प्लेयर्स होते हैं ईच टीम से। राहुल सर कमेंट शो हो रहा है, पांच प्लेयर्स होते हैं ईच टीम से, ठीक है ना। नेक्स्ट बात कर रहे हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। जो ग्राउंड में खेलेंगे पांच प्लेयर्स होते हैं दोनों टीम से, ठीक है ना। एट अ टाइम जो है पांच पांच प्लेयर्स खेलते हैं, ठीक है। दस प्लेयर्स जो है एट अ टाइम क्या करते हैं, खेलते हैं। बाकी जो है वो क्या रहते हैं, एक्स्ट्राज में रहते हैं बिल्कुल। मतलब कितने हो जाते हैं, एक जो प्लेयर्स एक्स्ट्रा हो जाते हैं उसको मिलाकर कहा जाता है कि ट्वेल्व प्लेयर्स जो है ऑफिशियली रहते हैं। कितने प्लेयर्स रहते हैं, ट्वेल्व प्लेयर्स रहते हैं ऑफिशियली। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana successfully completed how many years of operation on thirtieth January two thousand twenty-one? तेरह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ने सफलतापूर्वक कितने वर्ष पूरे किए हैं? तो आपको बताना है कि तेरह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है उसने अपने कितने वर्ष पूरे किए हैं। तो बिल्कुल ये जो है योजना किसानों के लिए चलाई गई जिसमें उन्हें क्या दिया जाता है, इंश्योरेंस दिया जाता है उनकी क्रॉप्स खराब होने पर, ठीक है। चाहे हम बात करें रबी क्रॉप हो, खरीफ क्रॉप, दोनों पर दिया जाता है। तो थर्टींथ जनवरी को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ने अपने कितने वर्ष कंप्लीट किए थे? तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बात करें तो शुरुआत जो है 18 फरवरी 2016 में की गई थी। तो कितने वर्ष जो है उसने कंप्लीट किए थे? तो बिल्कुल कितने वर्ष कंप्लीट किए? पाँच वर्ष कंप्लीट किए। कितने वर्ष कंप्लीट किए थे? पाँच वर्ष कंप्लीट किए थे। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The first ever ice climbing festival was celebrated in Nubra Valley. Where is Nubra Valley located? Nubra घाटी में सर्वप्रथम आइस क्लाइंबिंग उत्सव मनाया गया। नुब्रा घाटी कहाँ पर स्थित है? तो आप देख पा रहे हो कि आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेट किया गया है, आइस को क्लाइंब किया जा रहा है। भाई हम तो इतनी देर खड़े भी नहीं हो पाते, ये लोग तो आइस को क्या कर लेते हैं, क्लाइंब कर लेते हैं। नुब्रा वैली जो है कहाँ पर लोकेटेड है? ऑप्शन है जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड या फिर नेपाल। तो बिल्कुल नुब्रा वैली की बात करें तो नुब्रा वैली जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? कहाँ पर लोकेटेड है भाई? लद्दाख में लोकेटेड है। कहाँ पर स्थित है? लद्दाख में स्थित है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर और वो ये है, who is the author of the book Population Myth, Islam Family Planning and Politics in India? The Population Myth, Islam Family Planning and Politics in India पुस्तक के लेखक कौन है? तो हाल ही में जो है खूब खबरों में रही है ये new book the Population Myth और ये लिखी गई है किसके द्वारा? एस वाई कुरैशी जी के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई? एस वाई कुरैशी जी के द्वारा लिखी गई। लास्ट में स्कोर बताओगे कि कितना रहा? लास्ट में क्या बताओगे? स्कोर बताओगे कितना रहा है। और एक भी क्वेश्चन जो है उसका आंसर किसी का गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम सारी चीजें क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं, चाहे अपने Current Affairs में चाहे हम अपने क्वेश्चंस के फॉर्म में पढ़ चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। RBI has cancelled the license of Vasant Dada Nagari Sahakari Bank Limited. The bank was based in which state? RBI ने वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक लिमिटेड का हाल ही में लाइसेंस रद्द कर दिया। यह बैंक जो है किस राज्य में स्थित था? तो वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक का लाइसेंस हाल ही में आरबीआई के द्वारा कैंसिल किया गया था। आपको बताना है कि ये बैंक जो है वो किस स्टेट में लोकेटेड था। तो बिल्कुल कहाँ का बैंक था ये? महाराष्ट्र में लोकेटेड था। कहाँ पर लोकेटेड था? महाराष्ट्र में लोकेटेड था। भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सब लोग सही आंसर करते जा रहे हैं। अमन चहल भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, बहुत बढ़िया। श्याम सुंदर सर, आकांक्षा मैम नहीं, आकांक्षा मैम आप तो नहीं हो रही है बफरिंग, एक बार चेक करो आकांक्षा मैम। चलो फसल बीमा योजना, हाँ पांच साल जो है कंप्लीट हो चुके हैं। रमाकांत सर आ गए हैं, good morning Kaushik sir, good morning. भाई बहुत लेट हो जाते हो, आराम से सोते रहते हो बिल्कुल बढ़िया तरीके से। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा है। अगला क्वेश्चन आ रहा है, when Indian armed forces to celebrate veterans day. ये वेटरन्स डे जो है कब मनाया जाता है? मतलब इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के सोल्जर्स को डेडिकेटेड रहता है वेटरन्स डे कब मनाया जाता है? तो वेटरन्स डे जो है एक दिन पहले मनाया जाता है आर्मी डे के, और कब मनाया जाता है? चौदह जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चौदह जनवरी को। जो सोल्जर्स है उन्हें क्या किया जाता है, उनके ऊपर डेडिकेटेड रहता है वेटरन्स डे। कब सेलिब्रेट किया जाता है? चौदह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की। Recently Shiromani Hills has been identified as a butterfly super hotspot.
In which state Shiromani hills located? हाल ही में शिरोमणि पहाड़ियों की पहचान तितली सुंदर हॉटस्पॉट के रूप में की गई है। शिरोमणि पहाड़ियां भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बहुत सारी बटरफ्लाईज पाई गई हैं, तितलियां पाई गई हैं और इसे जो है बटरफ्लाई सुपर हॉटस्पॉट कहा गया है। शिरोमणि हिल्स जो है वो कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। ऑप्शन है तमिलनाडु, तेलंगाना, केरला या फिर कर्नाटका। तो बिल्कुल शिरोमणि हिल्स जो है जिसे बटरफ्लाई सुपर हॉटस्पॉट कहा गया था, ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये कहाँ पर लोकेटेड है भाई? तमिलनाडु में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है, ठीक है ना। यस, ओके, चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या हो गया आकांक्षा मैम, क्यों आ, राकेश भाऊ बिल्कुल जो है आपका कमेंट शो हो रहा है, आपका कमेंट जो है वो क्या हो रहा है, शो हो रहा है। चलो ऑथर इलेक्शन कमिश्नर थे, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The foreign asset investigation unit F A I U has been recently created by which of the following organisation agency? विदेशी संपत्ति जांच एजेंसी हाल ही में निम्नलिखित में से किस संगठन एजेंसी द्वारा बनाई गई है? पहली बात तो एक बात ध्यान रखना कि एफ ए आई यू का फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉरेन एसेट इन्वेस्टिगेशन यूनिट। तो अपने अंडर एक फॉरेन एसेट इन्वेस्टिगेशन यूनिट बना दी है, विदेशी संपत्ति जांच इकाई बना दी है, इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने? तो आपको बताना है आरबीआई ने ऐसा किया है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने, रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने ऐसा किया है, या फिर income tax department, IT department ने ऐसा किया है। तो अपने अंडर एक फॉरेन एसेट इन्वेस्टिगेशन यूनिट बना दी है, इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन एजेंसी के द्वारा? तो बिल्कुल वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन एजेंसी रही है? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट रहा है। कौन सा रहा है? इनकम टैक्स डिपार्टमेंट रहा है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। Recently which state government launch state wide Karuna Abhiyan 2021? हाल ही में किस राज्य सरकार ने विश्वव्यापी या राज्यव्यापी करुणा अभियान 2021 लॉन्च किया था? तो अपने पूरे राज्य में करुणा अभियान जो है वो लॉन्च किया था किस स्टेट गवर्नमेंट ने? तो अगर मैं बात करूं तो ये करुणा अभियान जो था वो बर्ड्स के लिए करुणा के बारे में, मर्सी के बारे में बात की जा रही थी। जो काइट फेस्टिवल होता है उस वजह से जो है थ्रेड से बहुत सारी बर्ड्स की जानें चली जाती हैं, तो उनकी रक्षा करने के लिए करुणा अभियान घोषित किया गया था कि मतलब एक डेडिकेटेड टाइम और एक डेडिकेटेड प्लेस रहेगी, वहीं पर जो है काइट फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाए। तो बिल्कुल वो किसके द्वारा जो है सेलिब्रेट किया गया था, तो कौन सा स्टेट गवर्नमेंट थी, तो वो कौन सी थी? गुजरात था। कौन सा था? गुजरात था। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who among the following is the president of the European Central Bank headquartered in Frankfurt, Germany? निम्नलिखित में से कौन यूरोपियन सेंट्रल बैंक के अध्यक्ष हैं जो फ्रैंकफर्ट जर्मनी में जिसका मुख्यालय है? तो आपको बताना है ईसीबी। ईसीबी मतलब क्या? European Central Bank. European Central Bank की प्रेसिडेंट का नाम आपको बताना है और यूरोपियन सेंट्रल बैंक जो है इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है फ्रैंकफर्ट जर्मनी में। तो ईयू वाली कंट्रीज जो है, यूरोपियन यूनियन वाली जो कंट्रीज है, उनके लिए एक बैंक बना हुआ है यूरोपियन सेंट्रल बैंक, जिसके प्रेसिडेंट कौन है? क्रिस्टीन लगार्डे हैं। जिसके प्रेसिडेंट कौन है? क्रिस्टीन लगार्डे हैं।
फ्रांस से बिलोंग करती है क्रिस्टीन लगार्डे। अगर हम बात करें क्रिस्टीन लगार्डे की तो ये पहले आईएमएफ के अध्यक्ष हुआ करती थी, ठीक है ना। आईएमएफ जो है वहां से हटकर ये कहां पर पहुंची, यूरोपियन सेंट्रल बैंक में पहुंची। आईएमएफ में अभी कौन है, क्रिस्टियाना जॉर्जीवा है। ऑड्रे अज्यूले की बात करें तो ये किसकी है, यूनेस्को की है। और हेनरिटा फोर की बात करें तो ये किसकी अध्यक्ष है, यूनिसेफ की। भाई दो चार ही क्या है फीमेल्स है और उनके नाम बिल्कुल याद रखने पड़ेंगे कि कौन कहां पर पोस्टेड है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Very good morning Hanumant Rao sir, very good morning. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। राधे सर बिल्कुल आपका कमेंट जो है दिख रहा है, मतलब अभी दिखा जब आपने पूछा है तो उसके पहले मैंने नहीं देखा। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। India's first indigenous nine M M machine pistol has been jointly developed by DRDO and Indian Army. The weapon is aptly named as. Bharat की पहली स्वदेशी नौ M M millimetre machine pistol को डीआरडीओ और भारतीय सेना द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। हथियार को उपयुक्त किस नाम से जाना जाता है? तो आपको बताना है कि हाल ही में जो nine M M machine pistol बनाई गई डीआरडीओ और इंडियन आर्मी के द्वारा, इस वेपन को नाम क्या दिया गया? ऑप्शन है तेजस्वी, आमसी, अस्मी या फिर स्वयं। भाई आंसर गलत नहीं बताएगा कोई भी। ढाई सौ से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कहां पर आ जाना है, कमेंट बॉक्स में आकर आंसर करने लगने हैं। बिल्कुल चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन देखने की नहीं होती है, कहां पर आ जाना है कमेंट बॉक्स में। तो बिल्कुल वो कौन सी थी पिस्टल का नाम क्या था, आसमी था। पिस्टल का नाम क्या था, आसमी था, ठीक है ना, <clears throat> आसमी था पिस्टल का नाम। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। The International Table Tennis Federation ITTF is headquartered at. अंतरराष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो आपको बताना है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है। इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन नहीं है, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर बताना है। और बिल्कुल ध्यान रखना हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है, लुसान स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है टेबल टेनिस का, लुसान स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, एक बार रिवाइज भी होता जाएगा। In which state of India is the Mathukadi dance performed? Bharat के किस राज्य में मातुकड़ी नृत्य जो है वो किया जाता है? तो ये जो है एक डांस फॉर्म है, बिल्कुल न्यूज में बना रहता है मातुकड़ी डांस फॉर्म। ये भारत के किस राज्य में किया जाता है? तो भाई मातुकड़ी डांस फॉर्म जो है परफॉर्म किया जाता है कहाँ पर, गुजरात में परफॉर्म किया जाता है। कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है, गुजरात में। मतलब ऐसा नहीं है डांडिया के अलावा भी बहुत सारे डांस फॉर्म जो है वहां पर परफॉर्म किए जाते हैं। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत बढ़िया Antara, very good. Kamal Kishore sir, Shivam sir, Chahal sir, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। <clears throat> Yes okay, Ramakant sir, Manoj sir बहुत बढ़िया, Pradeep sir very good, Akanksha ma'am next बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है ना। अर्पिता मैम याद रखने की रटने की कोई जरूरत नहीं है, क्या करते जाना, बस रिवाइज करते जाओ क्वेश्चंस के फॉर्म में, अपने आप धीरे धीरे चीजें जो है वो क्या होती जाएंगी, याद होती जाएंगी, ठीक है ना। तो कोई भी चीज जो है लिख कर रटने की कोशिश मत करना। हाँ अगर अपने नोट्स बनाते हो रोज current affairs के तो फिर तो बहुत ही बढ़िया बात है, उससे तो कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, ठीक है। और अगर नहीं भी बनाते हो तो कम से कम रोज रिवाइज करते रहोगे थोड़े थोड़े क्वेश्चंस, तो अपने आप चीजें याद होने लग जाएंगी। कौन सा ये लोग रट रहे होंगे जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, शिवम सर, आरोही मैम, ठीक है ना, इसके अलावा अभिषेक सर, मनमीत सर, ये जो डेली जुड़े रहते हैं हमारे साथ, किरण मैम हो गए, ठीक है। इन लोगों को क्या होता जाता है, धीरे धीरे क्वेश्चंस कर करके चीजें क्या होती जा रही है, याद होती जा रही है। और एक बात, Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप देखते होंगे कि एक कम्युनिटी ग्रुप भी बना रहता है, मतलब ऊपर एक कम्युनिटी का ऑप्शन आता है ना, उसमें भी रोज जो है ना तीन चार क्वेश्चंस हम पोस्ट करते हैं, तो बिल्कुल उसके आंसर्स भी देते जाया करो, ठीक है। और वो जो टफ क्वेश्चन जो आपको बनते नहीं ना, वो वन टू थ्री सारे सही है सारे गलत है, वो सारे काम करने का काम किसका होता है, मेरा होता है, वो ऐसे क्वेश्चंस जो है मैं ही देती हूँ, ठीक है। तो कल जो है, कल भी जो है एक क्वेश्चन पर बड़ा जो है भ्रम बना रहा है, सिचुएशन बनी रही है, तो वो ऐसे क्वेश्चंस जो है वहां पे कम्युनिटी पे वो मैं ही प्रोवाइड करती हूँ। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which bank has provided a major relief to farmers under its loan settlement scheme Rin Samadhan Yojana in Maharashtra? Maharashtra में किस बैंक ने अपनी ऋण निपटान योजना ऋण समाधान योजना के तहत किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है? तो ऋण समाधान योजना महाराष्ट्र में चलाई गई किस बैंक के द्वारा? तो बिल्कुल वो कौन सा बैंक रहा भाई, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रहा। कौन सा बैंक रहा वो? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। तीन सौ से ज्यादा लोग हमारे साथ कनेक्ट हो चुके हैं, सब लोग कमेंट बॉक्स में आकर आंसर करने लग जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, in 2021 the Indian Army is observing which edition of the Army Day of India? 2021 में भारतीय सेना ने अपने कौन से नंबर का सेना दिवस सेलिब्रेट किया है, कौन सा संस्करण रहा है आर्मी डे का? तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडियन आर्मी ने जो 2021 में आर्मी डे सेलिब्रेट किया है, ये कौन सा एडिशन रहा है आर्मी डे का? तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो कौन सा एडिशन रहा है, पंद्रह जनवरी को आर्मी डे मनाया गया और कौन सा एडिशन था, ठीक है ना, चलो कौन सा एडिशन था, वो था सेवेंटी थर्ड एडिशन। कौन सा एडिशन था, सेवेंटी थर्ड एडिशन था। सबसे पहली बार इंडियन आर्मी डे कब सेलिब्रेट किया गया था, ये बताओगे मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर। सबसे पहली बार इंडियन आर्मी डे कब सेलिब्रेट किया गया था, ये बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर। Good morning, very good morning Atul sir, good morning Ahir sir. Next बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Prime Minister to flag off how many trains connecting different regions of country to Kevadia on seventeenth January virtually. सत्रह जनवरी को मोदी जी ने केवड़िया से कनेक्ट करने के लिए कितनी ट्रेन्स जो हैं उनको फ्लैग ऑफ किया था, हरी झंडी दिखाई थी। तो सत्रह जनवरी को मोदी जी ने कितनी ट्रेन्स जो हैं केवड़िया से कनेक्ट करने के लिए उन्हें हरी झंडी दिखाई थी। तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जो है मूर्ति स्टैचू बना हुआ है, स्टैचू ऑफ क्या बना हुआ है, स्टैचू बना हुआ है, उससे जो है ज्यादा से ज्यादा लोग देखने हैं, वहां पे टूरिस्ट एक्टिविटीज अब बढ़ेंगी।
उसके लिए केवड़िया से जो है अलग अलग रीजन्स में कनेक्ट करने के लिए कितनी ट्रेन को फ्लैग ऑफ किया गया था, हरी झंडी दिखाई गई थी। तो भाई कितनी ट्रेन थी वो? आठ ट्रेन थी। कितनी ट्रेन थी? आठ ट्रेन थी, ध्यान रखना। Good morning Shailesh sir. Next question, in which state और union territory Cariappa ground located? याद है ना के एम करियप्पा जी, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में करियप्पा ग्राउंड जो है वो स्थित है? तो आपको बताना है कि करियप्पा ग्राउंड जो है वो कहां पर स्थित है। तो सबसे पहले जो हेड बने किसके? इंडियन आर्मी के, उनके उपलक्ष्य में करियप्पा ग्राउंड बना हुआ है। किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में ये करियप्पा ग्राउंड बना हुआ है? तो बिल्कुल कौन से स्टेट या यूनियन टेरिटरी में है? तो भाई बहुत बढ़िया, कहां पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है करियप्पा ग्राउंड। कहां पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में। सारे फंक्शन पंद्रह जनवरी के करियप्पा ग्राउंड में जो है वो किए गए। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which banking organisation partnered with F S S, that is financial software system, to offer the doorstep banking services in underserved and unbanked areas of India? किस बैंक के बैंक संगठन ने एफएसएस के साथ भागीदारी की है और बैंक के भारत के अनबैंक्ड क्षेत्रों में डोरस्टेप बैंकिंग सेवाएं प्रदान करनी है? तो एफएसएस के साथ किस बैंक ने पार्टनरशिप की है कि लोगों तक घरों तक बैंकिंग सर्विसेज पहुंचानी है, वो भी ऐसे लोग जहां तक बैंकिंग की सर्विसेज नहीं है, जो अंडर सर्व्ड हैं। तो FSS financial software and system के साथ किसने कोलैबोरेशन किया? वो किसने किया? इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने कोलैबोरेशन किया। किसने कोलैबोरेशन किया था? इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने कोलैबोरेशन किया था। लव को सर वेरी गुड मॉर्निंग भाई, बहुत बढ़िया। 17 जनवरी 1949 आंसर आ गया। 17 जनवरी 1949 आंसर आया है। अमन चहल सर कह रहे हैं बहुत बढ़िया, ठीक है ना। क्या हो गया यादव सर, सब चौपट क्यों हो गया भाई? कोई भी गलत आंसर नहीं करना, आराम से ऑप्शन को पढ़ के करना। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। प्रधानमंत्री Narendra Modi ji launch the skill India programme in which year? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कौशल भारत कार्यक्रम जो है वो कब शुरू किया था? तो आपको बताना है कि स्किल इंडिया प्रोग्राम, ये जो कौशल भारत कुशल भारत की बात की जाती है, तो स्किल इंडिया प्रोग्राम जो है कौन से वर्ष में स्टार्ट किया गया था? तो स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर कौन है? महेंद्र नाथ पांडे जी हैं। आपको बताना है कि कौशल विकास योजना की शुरुआत मोदी जी ने कौन से वर्ष में की थी? तो कौन सा वर्ष था वो? 2015 में शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? 2015 में शुरुआत की गई थी। नीति आयोग भी कब बना था? 1 जनवरी 2015 में ही बना था और उसी के साथ जो है कौशल विकास योजना की भी क्या कर दी गई थी? शुरुआत कर दी गई थी। ऐसे ध्यान रखना। Next question, kite festival Shakrain was celebrated in which country? पतंग उत्सव शाकरेन किस देश में मनाया गया है? तो आपको बताना है कि काइट फेस्टिवल शाकरेन जो है वो किस कंट्री में सेलिब्रेट किया गया। तो बिल्कुल वो कौन सी कंट्री थी? बांग्लादेश थी। कौन सी कंट्री थी? बांग्लादेश थी, जहां पर काइट फेस्टिवल क्या किया गया? सेलिब्रेट किया गया है। Good morning Mamini ma'am.
Good morning top trick, okay, statue of liberty, ठीक है, हर सर पक्का स्टैचू ऑफ लिबर्टी ही है वो, स्टैचू ऑफ लिबर्टी है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के उपलक्ष्य में जो बना हुआ है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। Indian Army has recently inked US dollars 20 million deal with Idea Forge to buy which of these UAVs. UAVs क्या होते हैं? अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स होते हैं, मतलब उड़ते हुए ऐसे व्हीकल्स जिसमें कोई व्यक्ति नहीं होता, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स होते हैं। भारतीय सेना ने हाल ही में आइडिया फोर्ज के साथ 20 मिलियन यूएस डॉलर का सौदा किया है, कौन सी यूएवी खरीदने के लिए, अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स खरीदने के लिए। तो बहुत सारे अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स जो है खरीदे जाएंगे, ड्रोन्स टाइप के खरीदे जाएंगे और उन ड्रोन्स का नाम क्या दिया गया था? स्विच। नाम क्या था उनका? स्विच था। तो जो अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स के लिए अग्रीमेंट साइन हुआ है आइडिया फोर्ज के साथ यूएस डॉलर्स 20 मिलियन का, उसमें इंडियन आर्मी खरीदेगी क्या? स्विच नाम के यूएवीज अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स खरीदेगी। यस, ओके, बिल्कुल नहीं बन रहा है तो क्या करते जाना है, स्किप करते जाना है। एग्जामिनेशन में भी यही स्ट्रेटेजी अपनानी है, जबरदस्ती जो आंसर नहीं करना है। हे भगवान नाम लेकर जो है, खुदा नाम लेकर जो है क्या कर दिया, जय माता दी करके जो है ए बी सी कुछ भी टिक कर दिया, तो ऐसे बिल्कुल मत करके आना। और स्पेशली बैंक के एग्जामिनेशन में जहां पर नेगेटिव मार्किंग होती है और नेगेटिव कर करके जो है वो पता चला पॉजिटिव को भी क्या कर दिया उसने काट दिया। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की तरफ। Tesla has incorporated a fully owned subsidiary in Bengaluru as a first step to set up an R and D unit, a manufacturing plant for its electrical vehicles in the country. Where is the headquarter of Tesla located? Tesla ने बेंगलुरु में अपनी पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी को रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए डेडिकेट कर दिया है। एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डेवलप किया गया बेंगलुरु में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए। आपको बताना है कि टेस्ला का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है। तो भाई टेस्ला ने अपनी फुली ओन्ड सब्सिडरी लगाई कहाँ पर? बेंगलुरु में लगाई है। Research and development plant, manufacturing plant electric vehicles के लिए वहां पर जो है क्या कर दिया है, डेवलप कर दिया है। आपको बताना है कि टेस्ला का मुख्यालय जो है वो कहां पर लोकेटेड है। तो बिल्कुल टेस्ला की बात करें तो हेडक्वार्टर टेस्ला का कहां पर लोकेटेड है भाई? यूएसए में ही लोकेटेड है। टेस्ला कहां की कंपनी है? यूएसए की कंपनी है। टेस्ला के अध्यक्ष का नाम बताओगे जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। अध्यक्ष का नाम बताओगे टेस्ला के कमेंट बॉक्स में लिखकर। Next question, Union Cabinet chaired by Prime Minister Modi ji approved MOU between India and which country to have shared data and operational products for seismological, meteorological and oceanic services. PM Modi ji की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच भूकंपीय, मौसम विज्ञान और महासागरीय सेवाओं के साझा डेटा और परिचालन उत्पादकों को मंजूरी दी है। तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है इंडिया और किस कंट्री के बीच में सेस्मोलॉजिकल, मीट्रोलॉजिकल और ओशियानिक सर्विसेज में डील करने के लिए। तो भूकंपीय, मौसम विज्ञान और महासागरीय सेवाओं के लिए दोनों जो है डेटा को क्या करेंगे, साझा करेंगे, दोनों डेटा को शेयर करेंगे। ऐसे किस कंट्री के साथ एमओयू साइन हुआ है? तो बिल्कुल एमओयू जो है किस कंट्री के साथ साइन हुआ है?
यूएई के साथ साइन हुआ है। किसके साथ साइन हुआ है? यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ साइन हुआ है। हाँ thank God. So statue of क्या है? यूनिटी है। गुड मॉर्निंग विलन दुबे गुरुकुल, बिल्कुल ऐसा नाम लगता है भाई, स्टैचू ऑफ यूनिटी है, ठीक है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी नहीं है, ठीक है ना। ओके चलो नेक्स्ट बात करें अगर हम अमन सर जो है आज क्वेश्चंस करेंगे, फिर आज वाली न्यूज भी कल के न्यूज में क्या करेंगे, सुबह वाले में शिफ्ट करेंगे, और रात में तो करना ही है questions. Next question, Which Indian brand was ranked fifth as per the Global 500 Brand Strength Index Report 2021? Global 500 Brand Strength Index के अनुसार भारत के किस भारतीय ब्रांड को पांचवा स्थान दिया गया है? तो जो इंटरनेशनल जो है रिपोर्ट आई है ग्लोबल 500 ब्रांड स्ट्रेंथ इंडेक्स की, इनमें से इंडिया के किस ब्रांड को फिफ्थ पोजीशन मिली है? तो इंडिया का वो कौन सा ब्रांड है? रिलायंस जियो है। कौन सा ब्रांड रहा? रिलायंस जियो। फर्स्ट पर जो है we chat रहा, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो फेरारी रहा है, लेकिन इंडिया के ब्रांड को कौन सी जगह मिली है? तो फिफ्थ रैंक मिला है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which organisation recently set up an innovation sandbox web portal? हाल ही में जनवरी 2021 में किस संस्थान ने इनोवेशन सैंडबॉक्स वेब पोर्टल स्थापित किया है? तो ये इनोवेशन सैंडबॉक्स रहेगा क्या? अगर जो है कोई भी फाइनेंशियल, फाइनेंशियल टेक कंपनी कोई ऐप बना रही है, एप्लीकेशन बना रही है, पोर्टल बना रही है, तो उसे इस पोर्टल पर आकर क्या कर सकती है, टेस्ट कर सकती है। ऐसा इनोवेशन सैंडबॉक्स बनाया है किसने? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने। किसने बनाया है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने, जो फाइनेंशियल टेक कंपनीज को क्या करेगा, हेल्प करेगा कि वो अपने नए ऐप को यहाँ पर आकर क्या कर सकती है, टेस्ट कर सकती है। Next question, Which state union territory MOU signed MOU with Northeast Cane and Bamboo Development Council to boost bamboo cultivation in the region? किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने उत्तर पूर्व गन्ना और विकास प्रशिक्षण के साथ बांस की खेती को बढ़ावा देने के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आपको बताना है कि ऐसा कौन सा स्टेट या यूनियन टेरिटरी रहा हाल ही में जिसने एमओयू साइन किया है, जिसने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है नॉर्थ ईस्ट केन और बैम्बू डेवलपमेंट काउंसिल के साथ, ताकि उस स्टेट और यूनियन टेरिटरी में बैम्बू कल्टीवेशन को, बांस के जो है कल्टीवेशन को वो क्या किया जा सके, बढ़ाया जा सके। तो किसने एमओयू साइन किया था? तो बिल्कुल वो कौन सा था? जम्मू एंड कश्मीर। भाई जम्मू एंड कश्मीर में अब बहुत पैसा दिया जा रहा है, बहुत काम करेगा अब जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख दोनों ही। Next, Which ministry has organized the month long mass awareness campaign titled Saksham? किस मंत्रालय ने सक्षम शीर्षक से महीने भर का जन जागरण अभियान चलाया? तो जनवरी में अगर मैं बात करूं तो सक्षम नाम का एक लॉन्ग मास अवेयरनेस कैंपेन चलाया गया है, और किस मिनिस्ट्री के द्वारा इस कैंपेन को चलाया गया? तो वो कौन सी मिनिस्ट्री रही? Ministry of petroleum and natural gas रही। कैसे कैसे जो है फ्यूल्स का इस्तेमाल करना है, पोल्यूशन को कंट्रोल करना है, उसके लिए सक्षम जो है मंथ लॉन्ग अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया गया। सक्षम का फुल फॉर्म क्या था? संरक्षण क्षमता महोत्सव। फुल फॉर्म क्या था? संरक्षण क्षमता महोत्सव था सक्षम का फुल फॉर्म, ध्यान रखना। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। Name the newly appointed president of the United Nation Human Rights Council for 2021.
2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद की नवनियुक्त अध्यक्ष का नाम बताइए। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो United Nation Human Rights Council की नई अपॉइंटेड प्रेसिडेंट हैं और इनका नाम क्या है? तो बिल्कुल इनका नाम क्या है? नजहत शामीम खान। इनका नाम क्या है? नजहत शामीम खान। आप मुझे लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में कि ये किस कंट्री से बिलोंग करती हैं। हमने बात की थी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे कि ये किस कंट्री से बिलोंग करती हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Atif sir, Ghanshyam sir, Yadav sir, Rahul sir, Kamal Kishore sir, Madhumay, Viraj, Manoj, बहुत बढ़िया। अंतरा मैम, आरडी डेविडसन हमारे साथ जुड़े हुए हैं। यस, ओके रमाकांत सर, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है अनूप सर हमारे स्क्रीन पर, वो ये है, recently the Google Doodle honour the doctor James Naismith, he was associated with the invention of which game. हाल ही में गूगल डूडल ने डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ को सम्मानित किया है, वह किस खेल के आविष्कार से जुड़े थे? तो डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ के नाम पर गूगल ने डूडल बनाया था। बीच बीच में आप जब गूगल खोलते हो तो देखते हो कि डूडल्स बने रहते हैं, कुछ कुछ लोगों के उपलक्ष्य में या कुछ जो है इंपॉर्टेंट इवेंट रहता है। ये किस खेल के इन्वेंटर कहे जाते हैं, तो किस गेम के इन्वेंशन से एसोसिएटेड रहे? तो बिल्कुल डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ, जिनका हाल ही में गूगल ने डूडल बनाया था, ये एसोसिएटेड रहे किसके? बास्केटबॉल से। किससे एसोसिएटेड रहे? बिल्कुल बास्केटबॉल, और बास्केटबॉल गेम के ये इन्वेंटर कहे जाते हैं, ठीक है ना। यस, वीचैट रहा, फेरारी रहा, सबेर रहा और कोका जियो रहा, बिल्कुल सही, कोका कोला। फिर उसके बाद क्या रहा? फिफ्थ नंबर पर जियो रहा है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अलका मैम, अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर और वो ये आ रहा है Palak ma'am, Neyveli thermal power station is situated in which state? Neyveli thermal power station Bharat के किस राज्य में स्थित है? एक जन का भी आंसर जो है वो गलत नहीं होना चाहिए। नेवली थर्मल पावर स्टेशन के बारे में बात हो रही है, भारत के किस राज्य में स्थित है? तो खूब लिख लिख कर, मुझे पता है थर्मल और न्यूक्लियर पावर प्लांट आप लोगों ने रटे हैं, लेकिन रटने से कोई काम नहीं चलता जब तक आप उसके क्वेश्चन के फॉर्म में नहीं करोगे, क्योंकि रट के बैठ जाओगे फिर एग्जामिनेशन में जो है वो बनेगा नहीं, ठीक है ना। तो इसलिए क्या किया करो, क्वेश्चन के फॉर्म में उसे रिवाइज करते जाया करो। नेवली थर्मल पावर स्टेशन भारत के किस राज्य में स्थित है? तो कहां पर लोकेटेड है भाई? तमिलनाडु में। कहां पर है? तमिलनाडु में। कुडनकुलम भी कहां पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। India's first railway station with a green building certification. Green building certification वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा रहा है? तो बिल्कुल वो कौन सा रहा है? केवड़िया रेलवे स्टेशन गुजरात का। केवड़िया रेलवे स्टेशन जो है उसे ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेशन दिया गया है, मतलब वीवीआईपी लाउंज है, एसी वेटिंग रूम्स के अलावा इस तरीके से टेक्नोलॉजी को बनाया गया है कि वेस्ट मैनेजमेंट जो है, इसके अलावा बायोमास मैनेजमेंट भी है। तो बहुत सारे लोग जो है अब स्टैचू ऑफ यूनिटी को देखने के लिए आते हैं, इस वजह से जो है इसे ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेशन भी प्रोवाइड किया गया है, जिसमें पूरी तरीके से ग्रीनरी को, एनवायरमेंट को बचाने के बारे में टेक्नोलॉजी यूज की गई है, ठीक है। इसके अलावा इस रेलवे स्टेशन की बात करें तो इसमें जो है स्टैचू ऑफ यूनिटी का क्या भी लगाई गई है, गैलरी भी बनाई गई है, एक ट्राइबल आर्ट म्यूजियम भी बनाया गया है इसी के अंदर। तो भाई बहुत डेवलप कर रहा है गुजरात, नो डाउट, ठीक है। गुजरात से हमारे साथ जो लोग जुड़े हुए हैं उन्होंने I hope जो है केवड़िया स्टेशन जो है वो देखा होगा नया वाला। Next question, Prime Minister Narendra Modi ji announce launching up of Startup India Seed Fund with a dash crore rupees so that there is no shortage of seed money for startups. प्रधानमंत्री ने हाल ही में कितने अमाउंट के साथ स्टार्टअप इंडिया सीड फंड निधि शुरू करने की घोषणा की थी ताकि स्टार्टअप्स के लिए बीज धन की कमी ना हो। तो यहाँ पे सीड मनी का ये मतलब नहीं होता है कि उन्हें जो है बीज खरीदने के लिए पैसा देना, यहाँ पर सीड मनी का मतलब होता है जो स्टार्टअप, जो नई कंपनी स्टार्ट करते हैं उन्हें बेसिक में फंड की जरूरत होती है, पैसे की जरूरत होती है, और वो जो बेसिक अमाउंट होता है, शुरुआत का इनिशियल अमाउंट होता है, उसे सीड मनी कहा गया है। तो कितने अमाउंट से स्टार्टअप सीड फंड जो है उसकी शुरुआत की मोदी जी ने, तो कितने करोड़ रुपए से, तो कितना था भाई, 1000 करोड़ रुपए से जो है स्टार्टअप इंडिया सीड फंड की शुरुआत की गई। देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्टार्टअप्स के लिए है और बहुत बढ़िया जो है ये क्वेश्चन है। अक्सर जो है ये क्वेश्चन आप देखोगे कि एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा इधर उधर से घुमा घुमा कर। Next question, NASA Goddard Institute for Space Studies says that dash year was the hottest year on record, tying with 2016। NASA की गोडार्ड इंस्टीट्यूट ने ये कहा है कि ऐसा कौन सा वर्ष रहा है जो सबसे ज्यादा गर्म वर्ष रहा है और 2016 के साथ वो जो है टाई कर रहा है, मतलब 2016 वाला वर्ष भी जो है पहले सबसे गर्म रहा है, तो वो कौन सा हॉटेस्ट ईयर रहा है, तो 2020 के ईयर को क्या कहा गया है, हॉटेस्ट ईयर कहा गया है, जो टाई कर रहा है 2016 के साथ। बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, कोई तो बता दो भाई शामीम खान जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करती थी? भाई एक आंसर आया था मेरे पास जिसने सही बोला था, बिल्कुल अर्जुन सर ने एकदम सही आंसर बोला था, फिजी से बिलोंग करती थी। वेरी गुड अर्जुन सर, बहुत बढ़िया भाई। बांग्ला बांग्लादेश से नहीं थी, कहाँ से बिलोंग करती थी? फिजी से बिलोंग करती है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Legendary Padma Vibhushan awardee Ustad Ghulam Mustafa Khan has passed away in Mumbai, he belonged to which field? Padma Vibhushan से सम्मानित उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान जी का हाल ही में मुंबई में निधन हो गया है। वह किस क्षेत्र से संबंधित थे आपको बताना है। तो उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान जी जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह रिलेटेड थे किससे? म्यूजिशियन थे। कौन थे? म्यूजिशियन थे। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Recently who got awarded the Nelson Mandela World Humanitarian Award? हाल ही में किसे नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो इन्हें, जिन्हें Nelson Mandela World Humanitarian Award जो है वो दिया गया है। तो बिल्कुल ये अवार्ड जो है किन्हें दिया गया है? अवार्ड दिया गया है रवि गायकवाड़ को। तो ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया गया है। बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फील्ड्स में ये प्रेजेंट रहे, स्पोर्ट्स से भी रिलेटेड रहे, इसके अलावा बहुत सारे चैरिटी वर्क्स, मानवतावादी कार्य तो ये करते ही रहे। तो रवि गायकवाड़ को Nelson Mandela World Humanitarian Award से नवाजा गया है। नेल्सन मंडेला जी के उपलक्ष्य में नेल्सन मंडेला डे भी मनाया जाता है, कब? 18 जुलाई को। और नेल्सन मंडेला जी की जो है एक इंपॉर्टेंट बुक भी है, कौन सी है? ऑटोबायोग्राफी उनकी a long walk to freedom, जो रेलवे में पूछी जा चुकी है। A long walk to freedom की बात करें तो ये भी नेल्सन मंडेला जी की ही बुक है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which state launch one school one IAS scheme? किस राज्य ने एक स्कूल एक आईएएस योजना शुरू की है? तो आईएएस की प्रिपरेशन कराएगा वो अपने ही स्कूल्स में, ऐसे कुछ स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किया जाएगा जो पढ़ने में बहुत ज्यादा अच्छे हैं, उनके लिए स्कीम को चलाया जाएगा। तो फ्री ऑफ कॉस्ट सरकार जो है उन्हें आईएएस की क्या प्रोवाइड करेगी? ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी, सिविल सर्विसेज की ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगी।
तो one school one IAS scheme जो है किसके द्वारा स्टार्ट की गई? तो किसने स्टार्ट की भाई? वो नो डाउट कौन सा राज्य होगा? केरला। किसने स्टार्ट की? बिल्कुल केरला ने स्टार्ट की। Next question, in partnership with which Yes Bank launched Yes Bank Wellness and Yes Bank Wellness Plus credit card. हाल ही में येस बैंक ने अपने दो क्रेडिट कार्ड्स लॉन्च किए हैं, येस बैंक वेलनेस और Yes Bank Wellness Plus credit card. किसके साथ साझेदारी करके, पार्टनरशिप करके इसे लॉन्च किया गया है? तो बिल्कुल येस बैंक ने किसके साथ पार्टनरशिप की? Aditya Birla wellness private limited के साथ। किसके साथ पार्टनरशिप की थी? Aditya Birla wellness private limited के साथ। Next question, Ashok Dalwai committee is related to. Ashok Dalwai समिति किससे संबंधित है? तो अशोक दलवाई कमेटी जो है बहुत पहले बनाई गई थी सरकार के द्वारा, लेकिन ये किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट है। नॉन परफॉर्मिंग एसेट, गैर निष्पादित संपत्तियां, रीजनल कनेक्टिविटी, सारे रीजन्स को कनेक्ट करना, किसानों की आय को दुगना करना या डेटा को प्रोटेक्ट करना। तो अशोक दलवाई कमेटी की बात करें तो ये किससे संबंधित है? तो बिल्कुल ये किससे संबंधित है? किसानों की आय को दुगना करने के लिए सरकार के द्वारा बनाई गई थी। और किसानों की आय को दुगना करने का सरकार का टारगेट क्या है? 2020-22 तक जो है फार्मर्स की इनकम को क्या करना है? डबल करना है, ठीक है ना। ओके, ठीक है प्रदीप सर, चलो आराम से जाओ भाई। चलो next, seed money startup fund 1000 crore रुपए था, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। Recently, Nagi Nakti Bird Sanctuary are in news these days. In which state Nagi Nakti Bird Sanctuary are located? हाल ही में नागी नाकटी पक्षी अभयारण्य न्यूज में बना रहा है। आपको बताना है कि नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी जो है वो कहाँ पर स्थित है। याद है ना, कलराव फेस्टिवल हुआ था, ठीक है ना, कलराव फेस्टिवल हुआ था, बर्ड फेस्टिवल हुआ था सबसे पहली बार वहीं पर हुआ था। कहाँ पर? नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी में। और ये नागी नाकटी बर्ड सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? बिहार में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल बिहार में लोकेटेड है। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Next question, name the player to clinch women's single title at the Yonex Thailand Open Super 1000 badminton tournament 2021। तो सबसे पहला बैडमिंटन टूर्नामेंट जो स्टार्ट हुआ वो कौन सा हुआ? थाईलैंड सुपर बैडमिंटन टूर्नामेंट से शुरुआत हो गई 2021 वर्ष की। आपको बताना है कि विमेंस सिंगल टाइटल जो है वो किसे दिया गया था। तो विमेंस सिंगल टाइटल कौन जीता है थाईलैंड बैडमिंटन टूर्नामेंट में? तो वो कौन जीते हैं? कैरोलिना मारिन जीती। कौन जीती? कैरोलिना मारिन। किस कंट्री से बिलोंग करती है ये लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। किस कंट्री से बिलोंग करती है ये लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। Next question, Ramanujan trophy is associated with which sports? Ramanujan trophy किस खेल से संबंधित है? तो रामानुजन जी जिसे मैथ्स का मैजिशियन कहा जाता है, और अगर हम बात करें तो रामानुजन जी के उपलक्ष्य में जो है मैथ्स डे, मैथमेटिक्स डे भी मनाया जाता है। कब मनाया जाता है मैथमेटिक्स डे, ये लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। अगर हम बात करें, अगर हम बात करें कि रामानुजन ट्रॉफी जो है किससे संबंधित है, तो बिल्कुल किस फील्ड से लोकेटेड है? टेबल टेनिस से लोकेटेड है, ठीक है। वो ऑप्शन में आपको चेस भी देगा जान पूछकर जो है वो क्या करने के लिए कि आप दुखदाई लॉजिक लगा दो, रामानुजन जी बहुत इंटेलिजेंट थे तो आप क्या लगा दो, चेस लगा दो। तो ध्यान रखना ऐसा मत करना। रामानुजन ट्रॉफी जो है किस खेल से संबंधित है, तो बिल्कुल किस खेल से संबंधित है, वो किससे संबंधित है, टेबल टेनिस से जो है संबंधित है। Next question, Union government has decided to celebrate the birthday of Netaji Subhash Chandra Bose as a Parakram Day on which date every year. केंद्र सरकार ने ये घोषणा कर दी है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन को हर साल अब पराक्रम दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा। कब सेलिब्रेट किया जाएगा हर साल पराक्रम दिवस? अब तो वो कौन सी डेट है? तेईस जनवरी को हर साल जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थडे के उपलक्ष्य में इस दिवस को पराक्रम दिवस के तौर पर मनाया जाएगा। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। DRDO hands over motor bike ambulance Rakshita to CRPF. It was developed by the Institute of Nuclear Medicine and Allied Services INMAS DRDO laboratory. Where is the headquarter of INMAS located? आप जो है स्क्रीन पर देख पा रहे हो कि डीआरडीओ ने सीआरपीएफ को, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स को एक मोटर बाइक एम्बुलेंस जिसका नाम क्या है रक्षिता वो दी है। इस जो मोटर बाइक एम्बुलेंस है इसे डिजाइन किसने किया है? तो Institute of Nuclear Medicine and Allied Sciences जो डीआरडीओ की एक लेबोरेटरी है उसने इस मोटर बाइक एम्बुलेंस को डिजाइन किया जिसको नाम दिया गया है क्या रक्षिता। आपको बताना है कि ये इनमास जो है जिसने इसे बनाया है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है। तो अगर मैं बात करूं Institute of Nuclear Medicine and Allied Sciences जिन्होंने इसे बनाया है, इस मोटर बाइक एम्बुलेंस को बनाया है, इसका हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। Next question, with whom Asian Development Bank partner to protect oceans and support the blue economy? किसके साथ एशियाई विकास बैंक ने महासागर की रक्षा और नीली अर्थव्यवस्था का समर्थन करने के लिए भागीदारी की है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक और किसने साथ में जो है अग्रीमेंट किया है तो वो कौन सा है? यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक है। कौन है? यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक। दोनों मिलकर जो है ओशियंस को प्रोटेक्ट करेंगे, महासागर की रक्षा करेंगे और नीली अर्थव्यवस्था मतलब ब्लू इकोनॉमी को समर्थन देंगे। ब्लू इकोनॉमी मतलब फिशेस को और उसके अंदर रहने वाले जीव जंतु जो है उन्हें क्या किया जाएगा? बचाया जाएगा। Next question, what was the theme of the twenty fourth National Youth Festival 2021? चौबीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2021 का विषय क्या था? तो आपको बताना है कि जो नेशनल यूथ फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है उसका विषय क्या था। तो बिल्कुल 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे मनाया जाता है, नेशनल यूथ फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया और इसका जो है इसकी थीम क्या थी? तो थीम क्या थी? युवा युवा उत्सव नए भारत का। तो इसकी थीम क्या थी? युवा उत्सव नए भारत का। इसकी क्या दी गई थी? थीम दी गई थी। सही है sir, thank you so much. But हम क्या ही कर रहे हैं, सिर्फ क्वेश्चंस ही कर रहे हैं। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। बहुत बढ़िया, प्राची मैम, पिंकी कुमारी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। बहुत बढ़िया, राहुल सर, खागेंद्र सर आ गए हैं, Pradeep sir very good, Atif sir बहुत बढ़िया, सुष्मिता मैम जुड़ गई हैं। ओके आतिफ सर नेक्स्ट बात कर रहे हैं, डेविडसन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, Devraj sir, Alka ma'am, Ram sir. Next question आ रहा है सुषमा मैम, मनोज भगत आपकी स्क्रीन पर। India created history by defeating Australia by three wickets in the fourth and final test and retained the Border Gavaskar Trophy. Final test match was held in which cricket stadium? भाई भारत ने बिल्कुल हिस्ट्री क्रिएट की थी, ऑस्ट्रेलिया को डिफीट किया था तीन विकेट से बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जीती है और आपको बताना है कि फाइनल टेस्ट मैच जो है वो कहाँ पर खेला गया। तो बिल्कुल फाइनल टेस्ट मैच अब तो नाम सुन सुन के थक गए होगे, कहाँ पर खेला गया? गब्बा ब्रिस्बेन में। कहाँ पर खेला गया? गब्बा क्रिकेट स्टेडियम ब्रिस्बेन में खेला गया फाइनल टेस्ट मैच। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इंडिया जो है उसने दो मिलियन डोजेज दिए हैं कोविड नाइनटीन वैक्सीन के गिफ्ट के तौर पर किस कंट्री को? दो मिलियन डोजेज गिफ्ट के तौर पर किस कंट्री को दिए? तो सबसे पहला जो इनिशिएटिव था वो दो मिलियन डोजेस का ही था। दो मिलियन डोजेस गिफ्ट के तौर पर वैक्सीन मैत्री के तहत दिए गए हैं, वैक्सीन मैत्री के तहत दिए गए हैं किस कंट्री को, ठीक है ना। हाँ वो भी चलाएंगे, योगी के बाबा भी चलाएंगे बिल्कुल। अगर मैं बात करूं योगी आदित्यनाथ भी चलाएंगे। तो दो मिलियन डोजेस जो है दिए गए हैं कोविड नाइनटीन वैक्सीन को गिफ्ट के तौर पर किस कंट्री को? तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो वो कौन सी कंट्री को सबसे पहली बार दिए गए थे? बांग्लादेश को। उसके बाद ये क्रम तो है वो क्या हो गया था, स्टार्ट हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट चेयरमैन किन्हें बनाया गया है श्री सोमनाथ ट्रस्ट का? तो नए चेयरमैन श्री सोमनाथ ट्रस्ट का किन्हें बना दिया गया है? केशुभाई पटेल जी के बाद जो है ये सोमनाथ ट्रस्ट के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो नरेंद्र मोदी जी को बना दिया गया है। किन्हें बना दिया गया है? नरेंद्र मोदी जी को बना दिया गया है। Next question, Doctor V Shanta who has passed away recently was related to which field? Doctor V Shanta जिनका हाल ही में निधन हो गया था वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो आप देख पा रहे हो डॉक्टर वी शांता जी को, और ये क्या थी? ऑन्कोलॉजिस्ट थी। ये क्या थी? ऑन्कोलॉजिस्ट थी। ऑन्कोलॉजिस्ट क्या होते हैं? जो कैंसर पेशेंट्स को क्या करते हैं? ट्रीट करते हैं, तो ऑन्कोलॉजिस्ट थी। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सरस्वती सम्मान जो है ये एनुअल अवार्ड होता है, किस क्षेत्र में दिया जाता है? सरस्वती सम्मान जो है किस क्षेत्र में दिए जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है? तो आपको बताना है कि सरस्वती सम्मान जो है किस में दिया जाता है? तो बिल्कुल जो है किस में दिया जाता है? ये दिया जाता है किसमें? पोएट्री में दिया जाता है। किस में दिया जाता है? पोएट्री में दिया जाता है। Next question, Ayodhya city of faith city of discord ये एक बुक थी जिसे किसके द्वारा लिखा गया था? तो Ayodhya city of faith city of discord ये बुक थी और ये बुक लिखी गई किसके द्वारा? वलय सिंह के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई? वलय सिंह के द्वारा। शशि थरूर ऐसा कोई काम नहीं करेंगे, मुझे नहीं लगता ऐसी कोई बुक, ठीक है, लिखेंगे तो ऐसा बिल्कुल जो है गलत मत करके आना। ये बुक किसकी थी? वलय सिंह की थी। Next question, the national disaster response force NDRF ने अपने कौन सा नंबर का स्थापना दिवस मनाया 19 जनवरी को? नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल ने 19 जनवरी को अपने कौन से नंबर का स्थापना दिवस मनाया? तो हमने बड़े अच्छे से डेट्स वाला पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड किया था जिसमें हर चीज मेंशन कर दी थी। तो नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स ने अपना कौन सा सिक्सटीन्थ रेजिंग डे स्थापना दिवस मनाया था? कब? 19 जनवरी को। कब मनाया था? 19 जनवरी को मनाया था। राइट, मैथ्स डे मनाया जाता है कब? 22 दिसंबर को, ठीक है ना। चलो आराम से करना है किरण मैम, गलत नहीं करना है। Next question, name the zoo which has recently been renamed by the Maharashtra government after Bala Saheb Thackeray. Bala Saheb Thackeray ji के नाम पर हाल ही में किस चिड़ियाघर का नाम महाराष्ट्र सरकार ने बदल दिया है? तो बाला साहेब ठाकरे जी पर जो है रीनेम किया गया है उस जू का नाम, और वो जू कौन सा है? Gorewada international zoo. Gorewada international zoo जो है उसका नाम चेंज किया गया और किसके नाम पर रखा गया है? बाला साहेब ठाकरे जी के नाम पर रखा गया है। Next question, सिमलीपाल नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है सिमलीपाल नेशनल पार्क का। और बिल्कुल सिमलीपाल नेशनल पार्क जो है वो लोकेटेड है, कहाँ पर लोकेटेड है? ओडिशा में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल ओडिशा में लोकेटेड है। Next question, Lal Bahadur Shastri stadium Bharat के किस राज्य में स्थित है? लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम जो है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? तो लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ पर लोकेटेड है? तेलंगाना में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? ध्यान रखना, तेलंगाना में लोकेटेड है। यस, बहुत बढ़िया, very good Abhishek sir, Bhagyashree ma'am बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अंकित सर जुड़ चुके हैं, एनटीएस राज जुड़ चुके हैं हमारे साथ, Nirmal ma'am very good, very good. Sharvari ma'am आ गई हैं, बहुत दिनों बाद शर्वरी मैम को आज देखा गया है। ओके, आरूही मैम बहुत बढ़िया, शिवम सर, सोनम मैम जुड़ चुकी हैं, बहुत बढ़िया। श्रीधर सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, प्राची मैम, यस। नेक्स्ट बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। The government of India has plan to enter into a deal with which country to procure 21 MiG 29 और 12 Sukhoi 30 MKI fighter aircraft for the Indian air force. Bharat सरकार ने भारतीय वायुसेना के लिए 21 मिग विमान और सुखोई विमान लड़ाकू के खरीद के लिए किस देश के साथ जो है योजना बनाई है? तो कौन सी कंट्री के साथ जो है डील साइन की है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने? तो वो कौन सी कंट्री रहेगी भाई? रशिया रहेगी। तो मिग या फिर जो है एमकेआई सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसके साथ डील कर रही है? रशिया के साथ। किसके साथ डील कर रही है? बिल्कुल रशिया के साथ। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Vishwavir Ahuja has recently reappointed as the MD and CEO of which bank? Vishwavir Ahuja ji को हाल ही में किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? तो कौन सा बैंक रहा वो? आरबीएल बैंक। कौन सा बैंक रहा? RBL bank, Ratnakar bank limited. Headquarter बताओगे मुझे आरबीएल बैंक का, हेडक्वार्टर बताओगे आरबीएल बैंक का, तो बड़ा ही इशू बना रहा आरबीएल बैंक का भी। Next question, first women fighter pilot जो जिन्होंने रिपब्लिक डे परेड में हिस्सा लिया, फर्स्ट विमेन फाइटर पायलट जिन्होंने जो है रिपब्लिक डे परेड में हिस्सा लिया, तो वो कौन रही? भावना कांत रही। कौन रही? बिल्कुल भावना कांत रही। नेक्स्ट क्वेश्चन, घर घर रोजगार ते कारोबार मिशन ये किस राज्य सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया? घर घर रोजगार ते कारोबार मिशन ये जो है किस राज्य ने शुरू की गई पहल है? तो कौन से राज्य ने चालू की भाई? नाम से ही समझ में आ रहा है कौन सा राज्य है, पंजाब है। घर घर रोजगार ते कारोबार मिशन ये जो स्टार्ट किया गया मिशन ये किसके द्वारा किया गया? बिल्कुल पंजाब के द्वारा किया गया। Next question, in which state science city with a total expenditure of rupees 184 crore will be built at Tipasiya? ठीक है, तिपसिया में 184 करोड़ रुपए के खर्च के साथ साइंस सिटी किस राज्य में बनाई जाएगी? तो साइंस सिटी बनाई जानी है तिपसिया में, और ये जगह है कहां पर? असम में। तो असम में जो है एक साइंस सिटी बनाई जाएगी तिपसिया में। Next question, additional charge Ayush मंत्रालय का किसे दिया गया? आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया? तो किसे दिया गया? स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू जी को दे दिया गया। क्यों दे दिया गया? आयुष मिनिस्टर कौन थे? श्रीपद येसो नायक जी थे। श्रीपद येसो नायक जी की बात करें तो उनका जो है कार एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उनकी जो स्पाउस है उनकी डेथ हो गई। इसके बाद वो हॉस्पिटल में एडमिट रहे, जिस वजह से आयुष मिनिस्टर जो है उनका एक्स्ट्रा कार्यभार किसे दिया गया? कुछ समय के लिए किरण रिजिजू जी को दिया गया। आयुष का फुल फॉर्म क्या होता है? आयुर्वेद, योगा, यूनानी, सिद्धा और homeopathy. Next question, Ex Desert Knight 21 is a joint exercise between India and which country Air Force? Desert Knight नाम का युद्ध अभ्यास इंडिया और किस कंट्री की वायुसेना के बीच में रहा? तो बिल्कुल किस कंट्री की वायुसेना के साथ इंडिया ने ये एक्सरसाइज की, तो वो कौन सी कंट्री रही भाई? फ्रांस। कौन सी कंट्री रही? वो फ्रांस रही। नेक्स्ट पढ़ रहे हैं, United Kingdom has invited Prime Minister Narendra Modi ji to attend the G seven summit as a chief guest. It is an inter government organisation that was formed in which year? United Kingdom के जो है यूनाइटेड किंगडम के हेड ने जो है इनवाइट किया मोदी जी को जी सेवन सम्मेलन अटेंड करने के लिए। आपको बताना है कि जो जी सेवन सम्मेलन है ये कब बना था, कब जो है इसकी शुरुआत की गई थी। तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1975 में हुई थी, ध्यान रखना। इंडिया जी सेवन का मेंबर नहीं है। जी सेवन में ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज में कौन कौन सी कंट्रीज हैं? तो फ्रांस है, जर्मनी है, इटली, जापान है, यूके है, यूएसए है और कौन सी कंट्री है? कनाडा है, ठीक है। तो इंडिया को क्या किया गया था? मोदी जी को चीफ गेस्ट के तौर पर क्या किया गया? इनवाइट किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बैंक ने एक नया मोबाइल ऐप लॉन्च किया है इंस्टा एफएक्स नाम का, जिसमें वो जो है अपने कस्टमर्स को फॉरेक्स प्रीपेड कार्ड आसानी से प्रोवाइड करेगा, ठीक है ना। तो इंस्टा एफएक्स नाम का मोबाइल ऐप जो है किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया? तो बिल्कुल किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया? आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया। किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया? आईसीआईसीआई बैंक ने इसे क्या किया? लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी यूनियन टेरिटरी जो है नीति आयोग की इंडिया इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग में टॉप किया है? किस यूनियन टेरिटरी ने टॉप किया? तो बिल्कुल वो कौन सी यूनियन टेरिटरी रही? वो रही कौन सी? दिल्ली। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे कि कौन से स्टेट ने टॉप किया। हिमाचल प्रदेश हिली स्टेट्स में जो है टॉप पर रहा, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में टॉप किया न्यू दिल्ली ने यूनियन टेरिटरी के तौर पर, और लार्ज स्टेट्स में किस राज्य ने टॉप किया था ये लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा तीनों ने अपना राज्योत्सव दिवस मनाया कौन से दिन? मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा ने तीनों ने जो है अपना राज्योत्सव दिवस मनाया किस तारीख को? तो बिल्कुल किस तारीख को मनाया? 21 जनवरी को मनाया। किस किस ने? मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा ने जो है अपना राज्योत्सव दिवस मनाया कब? 21 जनवरी को। Next question, Indian Navy, Indian Air Force और इंडियन कोस्ट गार्ड के बीच में अंडमान और निकोबार कमांड के द्वारा एक एक्सरसाइज कंडक्ट की गई। आपको उस एक्सरसाइज का नाम बताना, उस युद्ध अभ्यास का नाम बताना है। तो तीनों फोर्सेस ने मिलकर अंडमान एंड निकोबार कमांड की अध्यक्षता में एक एक्सरसाइज की और उस एक्सरसाइज का नाम क्या था भाई? कवच। उस एक्सरसाइज का नाम क्या था? Kavach. Next question, defence minister Rajnath Singh ji ने अग्रीमेंट साइन किया है सबमरीन रेस्क्यू सपोर्ट और कोऑपरेशन के लिए किस कंट्री के साथ? तो दोनों कंट्रीज मिलकर सबमरीन रेस्क्यू सपोर्ट कोऑपरेशन करेंगी। तो सबमरीन्स को बचाना, पनडुब्बियों को बचाना जो खो जाती है, इससे रिलेटेड एमओयू साइन हुआ है किस कंट्री के साथ? तो किस कंट्री के साथ हुआ है भाई? सिंगापुर के साथ हुआ है। किस कंट्री के साथ हुआ है? सिंगापुर के साथ हुआ है, ठीक है ना। यस।
हाँ वो सिमलीपाल है, सिंपलीपाल नहीं है, वो सिमलीपाल है, बिल्कुल सही कह रहे हो Ramakant sir. Next question, recently in which sector did cabinet approved MOU of India with Uzbekistan? हाल ही में किस क्षेत्र में कैबिनेट ने उज्बेकिस्तान के साथ भारत के समझौते ज्ञापन को मंजूरी दे दी है? तो उज्बेकिस्तान के साथ इंडिया ने कौन सा एमओयू किस सेक्टर में साइन किया है? तो वो कौन सा सेक्टर है? सोलर एनर्जी है। कौन सा सेक्टर है? सोलर एनर्जी है। Next question, national dairy research institute Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो डेयरी से दूध से याद आ गया होगा, वहां के लोग बहुत पहलवान टाइप के भी होते हैं। तो नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर लोकेटेड है भाई? करनाल हरियाणा में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? हरियाणा में लोकेटेड है। गुड मॉर्निंग मिथिलेश सर, भाई इतने ही लेट। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बलपाक्रम नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? बलपक्रम राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बलपक्रम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर लोकेटेड है? मेघालय में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? मेघालय में लोकेटेड है। भाई मेघालय, मणिपुर और मिजोरम की बात करें तो इन तीनों के नेशनल पार्क एक जगह लिख लेना, क्योंकि इनमें क्या रहता है, कंफ्यूजन रहता है। Next question, Reserve Bank of India ने स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और कौन से बैंक को घोषित किया हाल ही में डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट बैंक या फिर टू बिग टू फेल? तो बिल्कुल एसबीआई रहा, आईसीआईसीआई बैंक रहा और कौन सा बैंक रहा? एचडीएफसी, जिसे डी से बैंक घोषित किया गया किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। Next question, global climate risk index में इंडिया का रैंक कौन सा? ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में इंडिया का रैंक कौन सा? ठीक है ना, बस पांच पांच मिनट और Kiran ma'am. India global climate risk index में इंडिया का रैंक कौन सा रहा? तो सेवेंथ रहा इंडिया का रैंक कौन सा रहा? ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में इंडिया का रैंक सेवेंथ रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंटरनेशनल कस्टम्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो बिल्कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस जो है वो छब्बीस जनवरी को रिपब्लिक डे के साथ क्या किया जाता है? सेलिब्रेट किया जाता है सीमा शुल्क दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, जल्दी से बता दो पद्म विभूषण अवार्ड से कितने लोग नवाजे गए हैं इस बार के पद्म अवार्ड्स में? ठीक है, तो पद्म विभूषण अवार्ड, यस, रशिया की इकोनॉमी जो है वो लोअर है इंडिया से, बिल्कुल। पद्म विभूषण अवार्ड से कितने लोगों को नवाजा गया है पद्म अवार्ड्स में? तो कितने लोग रहे? वो सात लोग रहे हैं। कितने लोग रहे हैं? सात लोग रहे हैं। एम ए चिदम्बरम स्टेडियम भारत के किस राज्य में स्थित है? एम ए चिदम्बरम स्टेडियम जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु कर्नाटका में है और चिदम्बरम स्टेडियम कहाँ पर लोकेटेड है भाई? तमिलनाडु में लोकेटेड है। तमिलनाडु में लोकेटेड है क्या? चिदम्बरम स्टेडियम। पंख अभियान गर्ल्स के लिए किस स्टेट के द्वारा स्टार्ट किया गया हाल ही में? तो पंख अभियान लड़कियों के सशक्तिकरण के लिए जो है वो चालू किया गया किसके द्वारा? मध्य प्रदेश के द्वारा। किसके द्वारा चालू किया गया? मध्य प्रदेश के द्वारा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को कब बनाया गया है? तो भारत निर्वाचन आयोग ईसीआई की स्थापना किस वर्ष में की गई? तो कब की गई? 1950 में की गई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की शुरुआत, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, अब मैं लेट आई थी तो पांच मिनट में एक्स्ट्रा भी पढ़ाऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम ये किस राज्य के द्वारा स्टार्ट की गई योजना है? तो एक बार रिवीजन हो जाएगा पूरा। तो एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम, आपके पास ऑप्शन है छत्तीसगढ़, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। बहुत बढ़िया, वेरी गुड मधुमय संगीता माजी, शिवम उपाध्याय सर जुड़ चुके हैं, शिवम तिवारी सर आपका जो बिल्कुल कॉम्पिटिटर आ गए हैं, शिवम उपाध्याय सर भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, दर्शन सर जुड़ चुके हैं, ठीक है ना। बस अंतरा मैम पांच मिनट और लगेंगे। तो ये किस राज्य के द्वारा स्टार्ट की गई? तो राजस्थान के द्वारा इस योजना को स्टार्ट किया गया। और आज के क्वेश्चंस जो है पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं। ऐसे हम बीच बीच में रिविजन करते रहेंगे जिससे थोड़ा थोड़ा रिवाइज होता जाए, क्योंकि रोज रोज हम नई नई चीजें पढ़ते हो तो उसको रिविजन करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। हम मिलेंगे रात में बारह बजे अपने दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, तो बिल्कुल जुड़ना मत भूलिएगा। और अगर कल के क्वेश्चंस नहीं देखे रात के तो अभी जो है यूट्यूब पर अवेलेबल रहेगा, तो बिल्कुल उसके क्वेश्चंस देख लीजिएगा। और एक बड़ी खबर ये कि संडे को जो है एमसीक्यू सेशन करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, किस पर? बजट और इकोनॉमिक सर्वे पर। तो बजट और इकोनॉमिक सर्वे जब तक क्या कर लेना, पढ़ लेना, ठीक है। बजट और इकोनॉमिक सर्वे पर एमसीक्यू सेशन करेंगे कब? संडे को, तो बिल्कुल पढ़ लेना बजट और इकोनॉमिक सर्वे को, फिर उस समय जो है क्या हो जाए एक बार, ताकि आपका अच्छे से रिविजन हो जाए, ठीक है। आज के सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। जितने भी हमारे प्यारे साथी जुड़े हुए थे, अगर टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो बिल्कुल आप सिलेक्शन पे चांदनी के नाम से टेलीग्राम पे सर्च करके हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो। Thank you very much to everyone. अपना और अपने परिवार का खूब ध्यान रखना। जो भी प्यारे साथी हमारे साथ कनेक्टेड रहे, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। जाते जाते सेशन को लाइक करते जाइएगा। अब मिलेंगे रात में बारह बजे, तब तक के लिए bye bye guys, take care, have a nice day.